हेलो फ्रेंट्स और वेल्कम पूस्टाइक चैनल आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि रबड़ी कैसे बनाया है तो चलिए शुरू के बड़ी बनाने के लिए मैंने लिया है एक लीटिर दूद, चीनी, एलाइटी पाउडर और थोड़े से ट्राइफ फ्रूट्स सबसे पहले हम दूद को बॉइल करेंगे दूद जो है वो बॉइल होने लगा है दूद को मैंने बड़े से नॉन स्टिक कंटेनर में ट्रांस्वर कर लिया है ताकि दूद जो है वो नीचे ना चिपके हमें दूद को रिड्यूस करना है और इससे टाइम टू टाइम चलाते रहना है ये देखिए उपर मराई की परत जमने लगी है हमें बिल्कुल इसी की जरुवर्थ है और बीच पीच में इससे चलाते रहे अपना इसमें डाल ये थोड़े से ड्राइफ फूट एक चम्मच इलाइजी पाउडर और इसमें डालोंगी मैं पांच चम्मच चीनी और हम अब इसे अच्छे से मिक्स करेंगे चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाले अगर आप कम मीठा खाते तो कम चीनी डाले और अगर आप ज्यादा मीठा खाते तो ज्यादा खीनी डाले रबड़ी बनके रेड़ी हो चुकी है अब हम इसे सर्विंग प्लेट में लकाल लेंगे मैं रबड़ी को थोड़े से आलमंड से डेकुरेट कर दोंगी अब इस रबड़ी को थोड़ा चिल करें और उसके बाद सर्व करें इसके रजपी बहुत ही आसान है आप इसे घर पर ज़रूर ठ्राइक करें अगर आपको मेरे रेस्पी अच्छी रगती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले